दोस्तों नमस्ते, आज हम एक बार फिर से आपको कुसौरा बाज़ार की सैर कराने जा रहे हैं। आप देख रहे हैं यह शिव चौराहा आने वाला है। हम शिव चौराहे का दृश्य दिखा रहे हैं। शिव चौराहे से जो पूरब की तरफ का रास्ता जाता है वह दरगाह की तरफ का रास्ता जाता है, मज़ार का रास्ता जाता है। आप शिव चौराहे के आगे का दृश्य देख रहे हैं। जनवरी का महीना है, कड़ाके की ठंड पड़ रही है। आप देख रहे हैं रोड खाली है, सुनसान है, ठंड बहुत ज़्यादा है। ठंड ज़्यादा होने के कारण से लोग सड़कों पर बहुत कम निकल रहे हैं। जिसको ज़्यादा ज़रूरत है वही सड़क पर निकल रहे हैं। जिसके पास गर्म कपड़े हैं, जिसके पास ऊनी कपड़े हैं, वही लोग सड़क पर निकल रहे हैं। यानी ठंडी बहुत तेज़ है। यदि हम दो पहिया गाड़ी से जाते हैं तो हमारे सीने में सबसे ज़्यादा ठंड लगती है, पैर शून्य हो जाता है, हाथ शून्य हो जाता है। इस तरह से आप देख रहे हैं ठंड के समय में कुसौरा बाज़ार का दृश्य देख रहे हैं। आज बाज़ार है या मछली मंडी है, मछली मंडी में आप देख रहे हैं काफ़ी भीड़ है, लोग मछली खरीदने के लिए इकट्ठा हुए हैं। इस तरह से लोग ऊनी कपड़े, गर्म कपड़े पहन करके ही घर से बाहर निकल रहे हैं। आज हम आपको कुसौरा बाज़ार के आसपास के गांवों का नाम बताने जा रहे हैं, जहां के लोग कुसौरा बाज़ार बाज़ार करने आते हैं। इसमें गांव है अमलहा, सरैया बुजुर्ग, रानीपुर, गोविंदापुर, मोहम्मदपुर, जगदीशपुर, बुचवापुर, सुजावलपुर, भैरवपुर, खमहरिया, बेली, सोनबरसा, पकड़ी, मुस्तफ़ाबाद, कुसौरा, कुसौरी, कोडर और दूर दूर के गांव के लोग भी बाज़ार करने आते हैं। कलवारी के साइड में बहुत सारे गांव हैं, वहां के लोग भी कुसौरा बाज़ार बाज़ार करने आते हैं। जनवरी का महीना है, जनवरी के महीने में यहाँ काफ़ी ठंड पड़ रही है। आप देख रहे हैं लोग कपड़े पहने हुए हैं, कोट पहने हुए हैं, ढेर सारे कपड़े पहन करके बाज़ार में निकले हैं। उत्तर भारत में जनवरी के महीने में काफ़ी ठंड पड़ती है। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड आदि क्षेत्रों में भयानक ठंड और शीतलहर पड़ती रहती है, जिसके कारण से जीवन प्रभावित होता है। इसके विपरीत दक्षिण भारत के समुद्र के किनारे वाले क्षेत्रों में ठंड बिल्कुल नहीं पड़ती है, जैसे मुंबई, चेन्नई, तमिलनाडु, कर्नाटका। इस तरह से दक्षिण भारत के समुद्र के किनारे बिल्कुल ठंड नहीं पड़ती है। वहाँ के लोग ठंड का मज़ा नहीं उठा सकते। जनवरी के समय में खेतों में आलू, गोभी, टमाटर, मटर, बैगन, सरसों, गेहूँ आदि फ़सलें होती हैं। ठंडी के समय में गन्ने की फ़सल तैयार हो जाती है। लोग गन्ना छील करके मिल पर भेजते हैं। गन्ने से भेली बनता है, गन्ने से राब तैयार होता है और गन्ने से रस तैयार होता है। इस समय गन्ने की फ़सल तैयार होती है। लोग गन्ना बेच करके पैसा पैदा करते हैं। मिलों में गन्ना जाता है और मिलों में गन्ने के रस से चीनी प्राप्त की जाती है। इस तरह से ठंडी के समय में गन्ने का उत्पादन होता है और गन्ना बहुत महत्वपूर्ण होता है। आपने देखा होगा गाँव में गन्ने के रस से भेली तैयार किया जाता है। भेली ठंडी के लिए बहुत अच्छा होता है। ठंडी की फ़सल है। यदि हम ठंडी में गुड़ खाते हैं, तिल खाते हैं तो हमारा सेहत अच्छा रहता है और हमको ठंडी से बचाता भी है। भेली में कोई केमिकल नहीं होता है। भेली सेहत के लिए सबसे अच्छा होता है। चीनी से ज़्यादा अच्छा होता है गुड़। डॉक्टर भी सलाह देते हैं, आपको गुड़ खाना चाहिए, चीनी नहीं खाना चाहिए। चीनी हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाता है, लेकिन गुड़ ठंडी में हमको ठंड से बचाता है। ठंडी में हम ठंड से बचने के लिए ऊनी कपड़े पहनते हैं, गर्म कपड़े पहनते हैं और ठंडी से बचने के लिए हम घर के आसपास अलाव जलाते हैं, कौड़ा जलाते हैं और उस कौड़े के आसपास बैठ करके ठंड से हम बचते हैं। ठंड से बचने के लिए हम ठंडा पानी नहीं पीते हैं, नल से ताज़ा ताज़ा गर्म पानी पीते हैं और गरम गरम खाना खाते हैं। ठंडी से बचने के लिए लोग गर्म चाय, गर्म कॉफ़ी पीते रहते हैं। ठंडी में गर्म चीज़ों का सेवन करने से हम ठंडी से बच जाते हैं। ठंड से बचने के लिए हम केला, सेब, संतरा जो हवा में होता है, काफ़ी ठंडा होता है। यदि हम उसे ठंडे ठंडे फल को खा लेते हैं तो हमें ठंड लग जाती है। इसके लिए हम संतरे को, सेब को, केले को हल्के से गर्म गुनगुने पानी में कुछ देर के लिए रख देते हैं। रखने के कुछ देर बाद वह फल गर्म हो जाता है, हल्का सा गर्म हो जाता है, तब हम उसे आसानी से खा सकते हैं। ठंड के समय में खेतों में हरी हरी मटर होती है, हरी हरी मटर की छीमी होती है, उसे देखना काफ़ी अच्छा लगता है। उसके बाद उसे हाथों से तोड़ करके लाना और उसे मटर को अलग करना काफ़ी अच्छा लगता है। फिर आलू के साथ उसको निमोना बनाना, आलू के साथ बनाना, बिना मसाले के आलू के साथ बना करके चम्मच से खाना काफ़ी आनंददायक होता है, काफ़ी अच्छा लगता है।
ठंडी के समय में गेहूँ के हरे हरे पेड़ और गेहूँ के हरे हरे पेड़ के बगल सरसों के पीले पीले फूल काफ़ी आकर्षक लगते हैं, काफ़ी सुंदर लगते हैं। यदि हम खेत में जाते हैं, गेहूँ को देखते हैं और सरसों के पौधों को और सरसों के फूलों को देखते हैं तो हमारा मंत्र मुग्ध हो जाता है। हमारे दिमाग से सारा टेंशन, दुख दर्द दूर हो जाता है। यदि हम खेत में जाते हैं, खेत में रहते हैं तो हमारा दुख दर्द सारी चिंता मिट जाती है और हम प्रसन्नचित्त हो जाते हैं। ठंड के समय में हर गांव में, हर घर में कौड़ा जलता रहता है, अलाव जलता रहता है, लोग अलाव तापते रहते हैं और ठंडी से बचते रहते हैं। इस तरह से पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्ते।